नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel RMP KUNDAN में। दोस्तों आज के इस वीडियो में जानेंगे डॉक्टरों द्वारा जो कि छोटे-छोटे शॉर्टकट लिखे जाते हैं, टर्म्स लिखे जाते हैं, उसका मतलब क्या होता है, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में जानेंगे। क्योंकि दोस्तों डॉक्टर के पास उतना जो है ना टाइम वगैरह नहीं होता है जो कि हर एक पेशेंट को जो है कि अपना टाइम दे के समझा सके, तो वहाँ पे डॉक्टर जो है शॉर्टकट लिखते हैं दोस्तों। उसी शॉर्टकट को आज बिल्कुल आसान लैंग्वेज में समझने वाले हैं। तो आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोगों का प्यार और सपोर्ट का मुझे बहुत ज़रूरत है, तो आप लोग जितना हो सके प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। चलिए अब आप लोगों को ले चलते हैं वीडियो की टॉपिक की ओर। दोस्तों अब जानेंगे दवाई की पर्ची में लिखे जाने वाले कुछ कॉमन टर्म जो होते हैं उनको समझेंगे बिल्कुल आसान लैंग्वेज में। चलिए अब यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है बीपी। अगर बीपी लिखा रहता है तो इसका फुल फॉर्म होता है ब्लड प्रेशर, जो कि इसका हिंदी होता है रक्तचाप और रक्तदाब के नाम से ये जाना जाता है दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट आता है बीएसएफ। अगर बीएसएफ लिखा रहता है तो इसका मतलब होता है ब्लड शुगर फास्टिंग, यानी कि इसका हिंदी होता है रक्त शर्करा उपवास, यानी कि आपको जो है ना उपवास में जो है कि चीनी वगैरह टेस्ट किया जाता है, जो कि ब्लड में आपका ग्लूकोज की मात्रा, चीनी की मात्रा कितना है वो मतलब होता है दोस्तों। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है यूएसजी। यूएसजी का फुल फॉर्म होता है अल्ट्रासाउंड या सोनोग्राफी। अगर डॉक्टर यूएसजी लिखते हैं तो उसका मतलब होता है कि आपको अल्ट्रासाउंड कराना होगा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है सी एक्स आर। अगर सी एक्स आर लिखा हुआ है शॉर्ट फॉर्म में तो इसका फुल फॉर्म होता है चेस्ट एक्सरे, यानी कि आपको छाती का एक्सरे कराना होता है दोस्तों। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है टी, यानी टी अगर लिखा रहता है तो इसका इंग्लिश होता है टेम्परेचर और हिंदी होता है तापमान, यानी कि आपके शरीर का तापमान क्या है, इसका मतलब यही होता है दोस्तों। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है पी आर। पी आर का फुल फॉर्म होता है पल्स रेट, यानी कि पल्स रेट इसका मतलब होता है दोस्तों। उसके बाद आर आर लिखा रहता है तो इसका रेस्पिरेशन रेट होता है, यानी कि श्वसन का गति क्या है पेशेंट में वो निकाला जाता है दोस्तों। उसके बाद एच आर, अगर एच आर लिखा रहता है तो इसका फुल फॉर्म होता है हार्ट रेट, यानी कि हृदय की धड़कन क्या है, हृदय की गति है क्या है, किस प्रकार से पेशेंट में हृदय गति कर रहा है वो निकाला जाता है दोस्तों। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है ओ डी। अगर ओ डी लिखा रहता है दवाई होता है दोस्तों। ओ डी का मतलब होता है दवाई में ये लिखा रहता है जैसे वन इन डे, यानी कि दिन में आपको एक बार उस दवा को उपयोग करना होता है दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट लिखा रहता है बी आई डी या बी डी। आपको ये यहाँ पे जो है ना बी डी ज़्यादा देखने को मिलेगा। बी डी का फुल फॉर्म होता है टू टाइम यूज, यानी कि टू टाइम आपको दिन में दो बार दवा को उपयोग करना होता है दोस्तों। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है टी आई डी या T D S. T D S सबसे ज़्यादा लिखा जाता है दोस्तों, जो कि थ्री टाइम ए डे, यानी कि दिन में आपको तीन बार दवा को लेना होता है, इसका मतलब यही होता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है क्यू डी, क्यू डी का मतलब होता है एवरीडे, यानी कि आपको दैनिक उपयोग दिन में कभी भी एक बार आपको दवा को लेना होता है दोस्तों। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है क्यू आई डी या फोर टाइम यूज, यानी कि आपको ये दवा को जो है ना दिन में चार बार लेना होता है। जैसे क्यू आई डी लिखा है तो इसका मतलब आप समझ जाएंगे फोर टाइम ए डे, यानी कि दिन में आपको जो है टाइम टाइम पे दवा को चार बार लेना होता है दोस्तों। उस दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है एस ओ एस, यानी कि इसके बारे में आपको जानना बहुत ही ज़रूरी होता है। इसका फुल फॉर्म होता है इफ़ नीडेड, यानी कि आपको ज़रूरत पड़ने पर दवाई को लेना होता है। जैसे कोई पेशेंट है ना डिस्चार्ज होने के बाद घर वगैरह आता है तो उसको कुछ जो है ना कॉमन दवा दी जाती है जो कि ज़रूरत पड़ने पर ही लिया जाता है। जैसे कोई पेशेंट है जो कि वहाँ से डिस्चार्ज होके आया, उसको नींद वगैरह नहीं आता है, तो ये कॉमन देखा जाता है, तो वहाँ पे वो टैबलेट दी जाती है जो कि ज़रूरत के हिसाब से पेशेंट को दी जाती है। जैसे उल्टी वगैरह आना, कुछ कॉमन दवाई होते हैं जो कि जो है ज़रूरत पड़ने पर ही लिया जाता है, वहाँ पे एस ओ एस लिखा रहता है दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है एच एक्स और बी टी, आपको दोनों में से कोई भी एक देखने को मिल सकता है, जो कि इसका फुल फॉर्म होता है बिफोर स्लीप, यानी कि आपको खाने के बाद एक घंटा सोने से पहले दवा को लेना होता है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है बी बी एफ, यानी कि बिफोर ब्रेकफास्ट, यानी कि नाश्ता से पहले आपको दवा को लेना होता है, इसका मतलब यही होता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है पी सी, पी सी का मतलब होता है आफ्टर पेंस, यानी कि आपको खाने के बाद दवा को लेना होता है। उसके बाद लिखा रहता है ए सी, ए सी का फुल फॉर्म होता है आफ्टर मीन्स, यानी कि खाने से पहले आपको दवा को लेना होता है, उसके बाद खाना खाना होता है दोस्तों। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है ओ पी डी। ओ पी डी आपको बहुत सुनने को मिलेगा, जो कि इसका फुल फॉर्म होता है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट, यानी कि बाह्य रोगी विभाग, यानी कि जो पेशेंट रेगुलर बेस पे आते हैं ना, जैसे किसी को फीवर हो गया, खांसी वगैरह हो गया, इनका दवाई वगैरह लेना होता है तो वो जो है ना ओ पी डी पेशेंट के नाम से जाना जाता है, आउट पेशेंट डिपार्टमेंट में रखा जाता है दोस्तों। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है I P D. I P D का फुल फॉर्म होता है इंडिपेंडेंट पेशेंट डिपार्टमेंट, यानी कि आंतरिक रोगी विभाग, यानी कि जो पेशेंट जो है कि एडमिट हो हुआ है, उसका ट्रीटमेंट वगैरह चल रहा है एडमिट हो के, तो उसको हम जो है ना आईपीडी के विभाग में रखा जाता है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर कुछ इस प्रकार से सिंबल के साथ सीओ लिखा रहता है तो इसका मतलब होता है कंप्लेन, यानी कि शिकायत, यानी कि पेशेंट के अंदर क्या क्या है, वो पेशेंट के अंदर जो जो वहाँ पे डायग्नोसिस करने के बाद डॉक्टर वहाँ पे शिकायत के तौर पे लिखते हैं। उसके बाद अगर कुछ इस प्रकार से साइनम के साथ ओ ई लिखा रहता है तो इसका मतलब होता है एग्जामिनेशन, यानी कि परीक्षण। जैसे कि कुछ सवाल वगैरह पूछते हैं कि पेशेंट को क्या हो रहा है, आपको क्या क्या सिम्टम्स वहाँ पे देखते हैं डॉक्टर अपने से डायग्नोसिस करने के बाद जो जो वहाँ पे उनको समझ में आता है वो यहाँ पे लिख देते हैं पर्ची पे, वहाँ पे कुछ इस प्रकार के साइन अप के साथ। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है आर एक्स। आर एक्स का मतलब होता है Prescription, यानी कि नुस्खा, नुस्खा होता है इसका हिंदी में, जो कि आपको आगे टी, टी एक्स भी मिलेगा, जो कि ट्रीटमेंट होता है, इलाज होता है। दोनों का मतलब एक ही होता है दोस्तों, जो कि आप इनका उपचार के नाम से इनको जान सकते हैं। जैसे कि आप लोग देखे होंगे डॉक्टर जो दवाई वगैरह लिखते हैं सबसे पहले वहाँ पे आर एक्स लिखते हैं, उसके बाद कोई दवाई वगैरह लिखते हैं दोस्तों। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है डी एक्स। डी एक्स लिखता है ना अगर, तो वहाँ पे आप आसानी से समझ जाएं कि डायग्नोसिस यानी कि पेशेंट के अंदर जो है डॉक्टर डायग्नोसिस करते हैं, परीक्षण करते हैं, क्या क्या उसमें हो रहा है वो वहाँ पे उसको समझ में आने के बाद वहाँ पे लिख देता है दोस्तों। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है एच एक्स। एच एक्स का फुल फॉर्म होता है हिस्ट्री, जिनका हिंदी होता है कि इतिहास, यानी कि पेशेंट में जो जो समस्या है वो वहाँ पे एच एक्स के नाम पे लिख देता है कि पेशेंट में फीवर है, फीवर के साथ मलेरिया है, जो भी है, उल्टी वगैरह आ रहा है, दस्त है, जो भी है वहाँ पे एच एक्स करके लिख देता है। उसका सिम्टम्स होता है जो कि पेशेंट में हिस्ट्री देखा गया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है एच एक्स। अगर एच एक्स लिखा रहता है तो इसका मतलब होता है सिम्टम्स, यानी कि पेशेंट में क्या क्या लक्षण दिख रहा है वो वहाँ पे लिखा जाता है दोस्तों। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है एस एस, यानी कि कुछ इस प्रकार से सिंबल के साथ एस एस लिखा रहता है तो साइन एंड सिम्टम्स, यानी कि पेशेंट में क्या क्या संकेत आ रहे हैं और क्या क्या लक्षण आ रहे हैं। जैसे कि कोई टीबी वगैरह का पेशेंट है उसमें क्या क्या सिम्टम्स हैं, क्या क्या संकेत आ रहे हैं, वहाँ पे वो लिखा जाता है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है एस टी ए टी। अगर एस टी ए टी पर्ची पे लिखा हुआ है डॉक्टरों द्वारा तो उसका मतलब होता है इमीडिएटली, यानी कि इसको तुरंत जो है कि दवाई वगैरह दी जाती है। उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है वी एस। वी एस का मतलब होता है वेंटल साइंगल, यानी कि पेशेंट में जो है ना पल्स रेट क्या है, टेम्परेचर क्या है, हार्ट बीट क्या है, ये सारा निकाला जाता है जो कि वी एस के नाम से जाना जाता है दोस्तों। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है सी ए पी। सी ए पी अगर लिखा हुआ होता है तो यहाँ पे इसका मतलब होता है कि पेशेंट को कैप्सूल वगैरह देना है दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट आता है टी ए बी, यानी कि टैबलेट मतलब गोली। उसके बाद नेक्स्ट आता है एस वाई पी, यानी कि पेशेंट को सिरप प्रिस्क्रिप्शन किया गया है। उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है I N G, जो कि आप लोगों को पता ही होगा, जो कि इंजेक्शन होता है दोस्तों। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है आई बी। आई बी का मतलब होता है ये आपको इंजेक्शन के आगे लिखा हुआ मिलेगा दोस्तों, जो कि आई बी का फुल फॉर्म होता है इंट्रावेनस, जो कि इसका मतलब होता है कि दवा जो दिया गया है, इंजेक्शन जो डॉक्टर द्वारा दिया गया है वो जो है आपको नसों में लगवाना है। उसके बाद हमारा, उसके बाद दोस्तों हमारा आता है I am. I am अगर डॉक्टर लिखते हैं दवा के इंजेक्शन के आगे तो इसका मतलब होता है इंट्रामास्कुलर, यानी कि आपको जो है ना वो दवा इंजेक्शन को जो है पेशेंट में आपको मांसपेशियों में लगाना है, जैसे कि आपको मांस में इंजेक्शन को इंसर्ट करके वहाँ पे दवा को पास करवाना। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। आपका जो भी क्वेश्चन है गाइज, आप अपना क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें और एक प्यारा सा सपोर्ट ज़रूर करें। Thanks for watching.